आज हम लोग बनाएंगे crispy sooji pakoda, बहुत ही कम और घर में इजीली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो रेसिपी अच्छी लगने से लाइक और शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बॉल में हम ले रहे हैं हाफ कप सूजी, देंगे एक small size chopped onion, half tablespoon अदरक chopped, half tablespoon लहसुन chopped, 1 tablespoon green chilli chopped और थोड़ा सा धनिया पत्ता। उसके बाद हम यहाँ पे देंगे 2 टेबलस्पून दही, salt to taste, 1 teaspoon red chilli powder, but ये ऑप्शनल है, और हाफ कप पानी। एक स्पून से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। जितना क्वांटिटी हमने यहाँ पे सूजी लिया है उसका सेम क्वांटिटी हम यहाँ पे पानी यूज़ करेंगे, यानी कि हाफ कप सूजी के लिए हाफ कप पानी। गर्म पानी मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, कोई ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल पानी से ही ये अच्छा बनेगा। अभी हम इसको 15 टू 20 मिनट्स के लिए कवर करके रख देंगे। 15 टू 20 मिनट्स बाद हम इसको जस्ट एक बार मिला लेंगे। सूजी फूल के पूरा सॉफ्ट हो गया है, तो अभी हम इसमें डाल देंगे 2 टेबलस्पून मैदा और एक बार हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको मैदा पसंद नहीं है तो आप मैदा के जगह बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म करके हम हाथों से पकोड़े को ऐसे ऑयल में एक एक करके छोड़ देंगे और पहले 2 मिनट हम इसको लो फ्लेम में ऐसे ही होने देंगे। पकोड़े को हम ऐसे ही धीरे-धीरे लो फ्लेम में फ्राई करेंगे, देन ये अंदर से अच्छे से पकेगा। 2 मिनट बाद हम ऐसे ही सभी पकोड़े को पलट देंगे और फिर से 2 मिनट लो फ्लेम में फ्राई करेंगे। पहले से हाई फ्लेम में करने से ये बाहर से तो बहुत जल्दी पक जाएगा, बट अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसीलिए पहले कुछ टाइम हम इसको लो फ्लेम में पका रहे हैं। दो दो चार मिनट लो फ्लेम में फ्राई करने के बाद अभी हम फ्लेम को मीडियम में करके और 2 मिनट इसको पलट पलट के फ्राई करेंगे। इससे इसका कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा। 1 मिनट बाद देखिए इसका कितना अच्छा कलर आना स्टार्ट कर दिया है। तो बस और 1 मिनट फ्राई करके हम इसको ऑयल से निकाल लेंगे। तो हम लोगों का ये sooji pakoda रेडी हो गया है, तो हम फटाफट इसको ऑयल से निकाल लेंगे। सेम प्रोसेस में हम बाकी पकोड़े को भी तल लेंगे। ये snacks बहुत ही जल्दी और झटपट बन जाते हैं घर में अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के साथ, तो आप इसको आराम से बना सकते हैं जब भी आपका मन करे। तो अभी हम इसको प्लेट में सजा लेंगे। ये snacks में खाने के लिए बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी आइटम है, बहुत क्रिस्पी होता है ये पकोड़े। आप इसको एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, आई एम श्योर आपको बहुत पसंद आएंगे। एक pakoda मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए ये अंदर से भी अच्छे से पक गया है।
इसका साउंड से ही आपको पता चल रहा है कि ये कितना क्रिस्पी बना है। आप इसको कोई भी सॉस नहीं तो ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं और अगर आपको सॉस वगैरह ये सब पसंद नहीं है तो आप सिंपल चाय के साथ इसको खा सकते हैं। तो देर किस बात की, झटपट इसको घर में बनाएं और चाय के साथ इसका मज़ा लीजिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि कैसी लगी है मेरी ये रेसिपी।